switch words की एक शर्त है, सबसे पहली शर्त है उसको install करना।
हम्म।
सबसे पहले बात करेंगे श्रीम, सिर्फ श्रीम। देखिए श्रीम कितना छोटा सा वर्ड है।
हम्म।
कल इस switch word का मेरे को इतने सारे फीडबैक आए हैं, इतने सारे, मैम मेरा फंसा हुआ पैसा था वो निकल गया, मेरी नौकरी लग गई शादी के लिए।
हम्म। हम्म।
जिनको लव मैरिज करनी है या जिनकी शादी नहीं हो रही, तो switch word राधा कृष्ण जी से रिलेटेड है और switch word का नाम ही राधा कृष्ण।
अच्छा।
राधा कृष्ण को रेगुलर चैंट करेंगे तो उससे फायदा होगा।
हम्म।
किसी को नींद ना आती हो, नींद बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, है ना।
हम्म। एट्टी परसेंट लोगों को प्रॉब्लम है।
और उसको देखिए कुंभकर्ण, कुंभकर्ण चैंट करो।
हम्म।
बच्चों की हाइट चाहिए, बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही होती है, उसके लिए, उसके लिए महिमा, ये महिमा हनुमान जी से रिलेटेड है।
महिमा।
सबसे अच्छी रेमेडी है शनि की। जिम ज्वाइन कर लो, ठीक है। कुछ ना कर सकते दस मिनट आप वॉक कीजिए। साउथ फेसिंग घर से बड़े परेशान होते हैं लोग, है ना। तो आप अपने घर में साउथ दिशा में पंचमुखी हनुमान जी लगा दीजिए।
Hello दोस्तों, आज के podcast में हम बात करेंगे remedy queen chetna kalra जी से। आज हम उनसे जानेंगे कुछ ऐसे मंत्र, कुछ वास्तु के टिप्स और कुछ आ, ऐसी रेमेडीज़ जिनके बारे में जानकर आपके जीवन में आ रही जो प्रॉब्लम्स हैं वो ख़त्म हो सकती हैं या फिर यूँ कहें कि वो कम भी हो सकती हैं। तो चलिए मिलते हैं चेतना कालरा जी से और जानते हैं उनकी कुछ ऐसी रेमेडीज़ जो वो आ, कहती हैं कि जो वो रेमेडीज़ देंगी वो हमारे जीवन पर निश्चित ही काम करेंगी। तो देर ना करते हुए मिलते हैं चेतना कालरा जी से। चेतना जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका अगेन हमारे शो में जय सिया राम।
जी जय सिया राम।
आज के podcast में चेतना जी, आपने जैसे शो शुरू होने से पहले आपने मेरे से बात की कि आप हमारे व्यूवर्स को कुछ ऐसे टिप्स देंगी, कुछ ऐसी रेमेडीज़ देंगी जिससे उनके जीवन में जो आ रही परेशानियां वो ख़त्म हो जाएंगी, और कुछ मेरे आपसे कुछ ऐसे प्रश्न भी रहेंगे। लेकिन सबसे पहले आप ये बताओ कि आज आप हमारे व्यूवर्स को नया क्या देने वाली है, नया क्या बताने वाली है?
नया मैं बताने वाली हूँ कुछ switch words, जिसका नाम हमने रखा है छू मंतर।
switch words. ओ।
छू मंतर मतलब आपकी कोई भी प्रॉब्लम है वो उस switch word से छू मंतर हो जाएगी, एकदम कहाँ चली जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा।
हम्म। अच्छा,
और इन switch words का नाम छू मंतर रखा है, लेकिन नाम है सनातन switch word.
सनातन switch word.
सनातन switch word जो हमारे ग्रंथों में से, पुराणों में से, वेदों में से, रामायण, भागवत गीता, इन सब में से लिए हुए हैं।
तो you mean to से कि ये जो आज आप हमें switch words बताएंगी, जो जिनको सुन के, जिनको अपनाकर हमारे जो व्यूअर्स हैं उनकी जो प्रॉब्लम्स हैं वो छू मंतर हो जाएंगी, तो वो मनगढ़ंत या फिर अपनी तरफ से बनाई गई नहीं, बल्कि हमारे शास्त्र में वर्णित वो मंत्र हैं जो आप आज हमारे व्यूअर्स को बताएंगे।
जी बिल्कुल। बिल्कुल वर्णित है।
तो ये तो भैया बहुत ही इंटरेस्टिंग बात होने वाली है। तो सभी लोग बड़े ध्यान से जो हमारा podcast सुन रहे हैं तो बड़े ध्यान से सुने, और आज जो आपको चेतना जी बताएंगी, जो switch words बता रही हैं, आप अपनी अपनी प्रॉब्लम से अगर बचना चाहते हैं तो इन स्विच मंत्र को आप या तो रिकॉर्ड कर लें या फिर अपनी कोई नोटबुक ले लें जिस पर आप आज के जो switch words हैं इनको आप नोट कर लें। जी।
जी, switch words की एक शर्त है, सबसे पहली शर्त है उसको install करना।
हम्म। ओके।
install कैसे करेंगे? एक ही बार करना है आपको, अच्छा सा मुहूर्त देख के, कोई समय देखकर आपको install. सबसे पहले मैं पैसे से रिलेटेड लेती हूँ, क्योंकि सारी दिक्कतें शुरू भी वहीं से होती हैं, ख़त्म भी वहीं से होती हैं।
खत्म भी वहीं से।
ना हो तो शुरू हो जाती है, हो तो ख़त्म हो जाती हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ऐसा switch word जो हम जानते हैं, बहुत समय से जानते हैं, लेकिन शायद उसको इस्तेमाल नहीं करते।
हम्म। हम्म।
आपने लक्ष्मी जी शुभ लाभ कब लिखा था last?
I think so Diwali वाले दिन।
दिवाली। साल में एक ही बार लिखते हो, एक ही बार आपको धन चाहिए,
हाँ। नहीं, धन तो सबको रोज चाहिए होता है।
रोज चाहिए ना।
हम्म।
लेकिन हम लोग क्या करते हैं, दिवाली पे माता जी की पूजा करते हैं, लक्ष्मी जी की पूजा करेंगे, शुभ लाभ लिखेंगे और सतिया बनाएंगे और वो गणेश बनाएंगे, सब तभी करते हैं।
सीरियसली, हाँ हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मुख्य द्वार भी इंस्टेंट हम दिवाली पर ही सजाते हैं।
हाँ।
उसके बाद तो डस्टिंग वाली अगर कर गई, मेड कर गई, हम देखते भी नहीं जाके।
हाँ, वो जो हम द्वार पे वो जो बंधन लगाते हैं, हाँ, वो भी दिवाली पे ही चेंज होता है।
बिल्कुल
और कई लोग दीवार पे वो शुभ लाभ लिखते हैं, वो भी दिवाली पे ही चेंज होता है।
दिवाली पे चेंज होता है।
मेरे को लगता है वो दिवाली से पहले तो हम लोग बदलते ही नहीं है।
जी जी। लेकिन आप ना थोड़ा गांव साइड जाओ, औरतें मुख्य द्वार को वो लेपती हैं, वहां पे रोली लगाएंगी, मोली लगाएंगी, शुभ लाभ लिखेंगी, लिखती हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
देखो हर किसी को हर किसी के हिसाब का पैसा चाहिए। मेरे जितने खर्चे हैं मुझे उतना पैसा चाहिए, उतना मेरे पास है तो मैं खुश हूँ। अब ऐसे गांव वाले अगर हम थोड़ा सा उधर जाएं कि जो हमारे पुरानी चीज़ों को आज तक अपनाए हुए हैं वो हमसे कम दुखी हैं, ठीक है, क्योंकि हम अपनी संस्कृति भूलते जा रहे हैं, हम पीछे हटते जा रहे हैं।
हाँ बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले बात करेंगे श्रीम, सिर्फ श्रीम। देखिए श्रीम कितना छोटा सा वर्ड है, ये बीज मंत्राज हैं जिनको करने मात्र से आपको इतने अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं आपको बताऊं, एक कल इस switch word का मेरे को इतने सारे फीडबैक आए हैं, इतने सारे, मैम मेरा फंसा हुआ पैसा था वो निकल गया, मेरी नौकरी लग गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो आपको पैसा चाहिए, पैसा कहाँ से आएगा?
हम्म।
नौकरी से, व्यापार से, कहीं से भी आएगा, पैसा आएगा।
नौकरी पास।
लेकिन शर्त यह है हर switch word को आपको install करना है।
हम्म।
install मतलब कि सिद्ध हो गया, ठीक है।
हम्म।
एक पेपर लेना है रेड पेन से, श्रीम के लिए रेड पेन लेना है, श्रीम के लिए रेड पेन लेके आपको श्रीम 108 बार लिखना है।
हम्म। अच्छा।
एक ही बार करना है ये, वो भी कब करना है?
ओके।
फ्राइडे को, शुक्र के होरा में।
अच्छा।
शुक्र का होरा जो भी दिन शुरू होता है वो दिन उस दिन की होरा से शुरू होता है।
वो कैलेंडर में होरा निकल जाती है। I know.
बिल्कुल, आप आजकल कहीं भी होरा चेक करोगे आपको कहीं भी मिल जाएगी ऑनलाइन या कहीं भी कि आज शुक्र की होरा कब है।
हम्म हम्म। हम्म।
वैसे शुक्रवार को शुक्र की होरा तीन बार आएगी, एक मॉर्निंग में आएगी, एक तीन सवा तीन बजे के करीब आएगी और एक रात को आएगी आठ साढ़े आठ नौ ऐसे।
अच्छा। ठीक है। हम्म।
तो आप चेक करके अपनी सुविधा अनुसार कर सकते हैं।
हम्म।
आपको श्रीम लिखना है 108 बार, लेकिन हर बार लिखने से पहले तीन बार बोलना है। श्रीम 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 एक बार, श्रीम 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 दो बार, श्रीम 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 तीन बार, ऐसे ही कंटिन्यूटी में 108 बार लिखिए श्रीम को। और उस पेपर को फोल्ड करके अपने लॉकर में रख दो, अपने वॉलेट में रख दो, कहीं भी रखो, आपकी मर्जी है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
आप इसको दोबारा भी कर सकते हैं, आपको लगे मुझे करना है।
हम्म।
वैसे मैं एक ही बार बोल रही हूँ, लेकिन जिसको करना है तो वो कर सकता है दोबारा भी। कोई अच्छा दिन आता है ना, जैसे कई बारी हमारे ऐसे दिवाली पे कर सकते हो आप, जब हम मेन रूप से लक्ष्मी जी को पूजा करते हैं, नवरात्रों में कर लो, नवरात्र बहुत अच्छे दिन है, तब कर सकते हो।
पूजा करते हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये करके आपने रख लिया, उसके बाद रोज आप 21 बार 11 बार बोलो श्रीम श्रीम श्रीम।
हम्म।
चलते फिरते जब आपको बोलना है बोलते रहो, बैठने के लिए नहीं बोल रहे आपको, बस श्रीम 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 बोलते रहो।
हम्म। हम्म।
आपका मन है पूजा करते हो मॉर्निंग में तो 11 बार बोल लो, और उसी से आपको देखेंगे कितना लाभ प्राप्त होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये मनी के लिए Switch word है
हम्म। तो जिनको पैसा चाहिए तो वो श्रीम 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 का जो मंत्र है वो दिन में कभी भी उठते बैठते चलते फिरते बोल सकते हैं।
जी।
तो इससे जो पैसा है वो उनके जीवन में आना शुरू हो जाएगा। और बहुत ही आसान सा मंत्र है ये तो।
जी, बहुत आसान है, बहुत आसान।
हम्म।
क्योंकि देखो अभी क्या है, हमारा यूथ भी है और इतनी व्यस्तता है लोगों के पास अपने जो दिनचर्या में कि वो काम नहीं कर पाते।
हम्म।
मैं किसी को बोलूं आप इतनी देर बैठ के ये करो, नहीं कर पाते क्योंकि व्यस्त है हम लोगों के, कब दिन खत्म हो जाता है कुछ पता ही नहीं चलता।
हम्म। हम्म।
तो आप ये कर सकते हो श्रीम Switch Word, जो कि पैसे के लिए है।
हम्म।
ऐसे ही एक Switch Word और बताऊंगी शादी के लिए।
अच्छा।
श्रीम क्या है, माता लक्ष्मी जी से रिलेटेड है, ठीक है।
बिल्कुल।
शादी के लिए जिनको लव मैरिज करनी है या जिनकी शादी नहीं हो रही, तो Switch Word राधा कृष्ण जी से रिलेटेड है। और Switch Word का नाम ही राधा कृष्ण।
अच्छा।
राधा कृष्ण को रेगुलर चैंट करेंगे तो उससे फायदा होगा।
हम्म। हम्म।
और इसके बाद एक Switch Word है ललितम सदा शिवम।
ललितम सदा शिवम।
शिवम, शिव जी से रिलेटेड है, ठीक है।
हम्म हम्म
ललितम सदा शिवम को चैट करेंगे, install करेंगे पहले, और आप यकीन मानिए शादी जिनकी नहीं हो रही काफ़ी टाइम से, बहुत जल्द शादी हो जाएगी उनकी।
हम्म। तो ये आज के टाइम में तो वैसे भी आ, सबको मेरे को लगता है यही प्रॉब्लम है पेरेंट्स को, क्योंकि बच्चे आ, पहले पढ़ते रहते हैं, फिर वो अपने करियर में चले जाते हैं, फिर उनको लगता है कि हमारा कंपेटेबल का कोई मैच नहीं मिल रहा, तो फिर इसी चक्कर में जो होती है वो एज जो है वो बढ़ती चली जाती है।
दिक्कत हो रही है बिल्कुल जी, मैच नहीं मिल रहा जी,
और कई बच्चे ऐसे हैं जिनके पेरेंट्स इतने परेशान हैं कि उनकी शादियाँ नहीं हो पा रही हैं, और जिनकी शादियाँ नहीं हो पा रही हैं, आप बता रहे हैं कि एक बार फिर से हमारे व्यूवर्स को ये मंत्र बता दीजिए।
नहीं हो पा रही। और ललितम सदा शिवम, शिवम इसको चैंट करेंगे और शादी हो जाएगी।
ललितम सदा शिवम। जी।
और राधा कृष्ण वही जो 108 बार install करोगे ना, 108 बार रेड पेन से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म, कितनी बार, कितनी बार चैंट करना है इसको? हम्म ठीक है। हम्म
श्रीम के लिए मैं स्पेशल कलर बताती हूँ, बाकी switch word आप किसी भी कलर के पेन से कर लो, कोई डाउट ना करें कि मैंने पेन कौन सा यूज़ कर लिया, गलत ले लिया, ठीक ले लिया, ऐसा कुछ ना सोचे, उसको कंटिन्यूटी में करते रहें, फ़ायदा मिलेगा ज़रूर।
जी।
और ललितम सदाशिवम को 108 बार लिखना है, तीन बार बोलना है, 108 बार लिख के उसको फोल्ड करके अपने वॉलेट में रख लें, या जिस बच्चे की शादी होनी है उसके पिल्लों में अंदर डाल के सिल दें।
हम्म हम्म ठीक है।
कई बार क्या होता है कि बच्चा मेरा करना ही नहीं चाह रहा शादी, पेरेंट्स परेशान होते हैं, तो वो मदर कर सकती हैं ये।
हम्म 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 हम्म। अच्छा, ये मंत्र लिख के उसके पिल्लों के अंदर डाल दें।
आप हाँ, install करना है 108 बार उन्हें
अच्छा, install इन द सेंस कि पहले लिखना है।
लिखना है।
अच्छा,
लिखने को हम लिखने वाले उसको install करना बोल रहे हैं हम, क्योंकि तीन बार बोलोगे एक बार लिखोगे, चार बार हो गया ना एक तरीके से, तो उसको ऐसे करके लिख के बच्चे के पिल्लों में डाल दो।
ओके, राइट। हम्म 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 हम्म।
अगर उसके साथ एक हल्दी की गांठ भी रख दोगे तो और जल्दी रिजल्ट्स मिल जाएंगे आपको
तो वो जो बच्चे शादी नहीं करना चाहते हैं उनके लिए ये है।
उनके लिए। क्योंकि कई मेरे पास बहुत फ़ोन आते हैं कईयों के कि हम, मेरा बेटा शादी के लिए नहीं मान रहा, मेरी बेटी शादी के लिए नहीं मान रही, क्या करें?
हम्म हम्म। ओ हम्म।
तो ये कर सकते हैं हम उनके लिए।
अच्छा अच्छा।
जी।
ये इस इस मंत्र को सुन के मेरे दिमाग में एक और आ रहा है कि कई बार ऐसा होता है कि अ, लड़का और लड़की एक दूसरे को पसंद करते हैं, या फिर बड़े टाइम से उनका आपस में रिलेशनशिप चल रहा है, अभी कुछ टाइम से उन वो आपस में नहीं बात कर रही है, लड़ाई हो गई है किसी भी वजह से, एक पर्सन शादी के लिए नहीं मान रहा, लड़का नहीं मान रहा या फिर लड़की नहीं मान रहा, तो ऐसे जो लव कपल हैं, है ना, तो उनकी भी शादी आपस में हो जाए, वो आपस में एक दूसरे को पसंद करते हैं और वो चाहते हैं कि हमारी शादी हो जाए, तो ये उपाय उनके लिए भी कारगर है?
लव उनके लिए राधा कृष्ण कर सकते हैं, राधा कृष्ण करेंगे फायदा होगा।
अच्छा। हम्म
और एक switch word है स्वयंवर।
हम्म
स्वयंवर का मतलब यही है ना, मैंने अपनी मर्जी से शादी करी, स्वयंवर को चुना, ठीक है, स्वयंवर कर सकते हैं switch word, उससे भी चैंट मिल आपको फ़ायदा मिलेगा शादी में।
हम्म हम्म
चैंट करना है लेकिन install करना है। हर switch word को, यहाँ मैं एक ही बात बोलूँगी, जितने भी सनातन switch word है उनको install करना अनिवार्य है। अब देखिए मैंने सब switch word चैंट करे, उसके बाद कोई मेरे पास आया तो मैं उसको बोलूँगी जा तू 21 बार ये कर ले। मैं उनको बोल देती हूँ आप install कीजिए। कई बार क्या होता है हम यंत्र बना के दे देते हैं, उस switch word का install करके यंत्र बना के दे देते हैं, ये आप अपने पास रखो, इससे फ़ायदा होगा।
अच्छा।
अब बच्चे को नज़र लग जाती है, क्लीम क्लीम switch word है।
हम्म। अच्छा।
आप क्या करोगे, छोटा बच्चा कैसे करेगा मंत्र?
हम्म।
मैंने install कर रखा है, मैं पानी लूँगी, क्लीम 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 बोल के फूक मार के उसको दे दूंगी, बच्चे को दे दूंगी, नज़र उतर जाती है।
बच्चे को दे दोगे तो नज़र उतर जाती है? क्योंकि हमने अभी तक तो अ, सिर्फ नज़र उतारने के टोटके सुने हैं कि कई माएँ या कई एस्ट्रोलॉजर बताते हैं कि नमक वार दो, नींबू को वार के ऐसे कर दो, फेंक दो कहीं पे, फिटकरी जला दो, लेकिन ये किसी भी चीज़ की आवश्यकता नहीं। आप बता रहे कोई क्लीन वर्ड जो है उसको install कर लो, देन वो उस पर तीन बार उच्चारण करके पानी के अंदर फूंक मार के आप बच्चे को पिला दो।
फूक मार के, जी, क्योंकि देखो पानी ऐसी चीज़ है वो हर चीज़ में रम जाता है।
हम्म।
सबसे जल्दी नेगेटिविटी पॉजिटिविटी, काला रंग डालोगे काला हो जाएगा, येलो डालोगे येलो, ठीक है, येलो हो जाएगा, येलो डालोगे तो, तो पानी जो है वो हर चीज़ को एब्जॉर्ब करता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
पानी से बहुत जल्दी switch word काम करेगा। और एक देखो switch word यूज़ करने के अलग अलग तरीके हैं, कुछ हम दबा देना करते हैं, कुछ switch word से हम दबा देते हैं पेपर पे लिख के, कुछ लोग कुछ switch word को हम आपके ऊपर से करके जला भी देते हैं, नज़र उतारनी है या किसी ने कुछ कर दिया है, वो एक्सट्रीम में चला जाता है कि किसी ने कुछ कर दिया है। और वैसे देखिए switch word क्या है, हम लोग जिस मूड जो हम बोलते हैं, मानिए हम किसी डेथ में गए हैं, राम नाम सत्य, हम कैसे हो जाते हैं, सौरो फील कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
अब इमली बोलो, इमली बोलने से ही आपको मुंह में खटास आ जाती है।
हम्म। ये खटास आ जाती है। सीरियसली, हाँ।
तो शब्दों का बहुत महत्व है हमारे जीवन में। अब मैं आपसे प्यार से बात करूंगी, आप खुश होगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज मैं रूड कोई एक वर्ड भी बोल दूंगी तो आप सोचते रहोगे कैसी हैं, क्या बोल के चली गई।
कैसी हैं, हम्म।
तो ये शब्दों का ही कमाल है, सारा शब्दों का कमाल है।
खेल है सारा। हम्म। हम्म।
इनको करने से अब ऐसे एक किसी को नींद ना आती हो, नींद बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, है ना।
हम्म। एट्टी परसेंट लोगों को प्रॉब्लम है।
और उसको देखिए कुंभकर्ण, कुंभकर्ण चैंट करो
हम्म। जिनको नींद नहीं आती, अगर वो कुंभकर्ण चैंट करते हैं तो उनको नींद आने लग जाएगी।
जी, रात को उसको देखो, हम लेटते हैं बेड पे गए, कुंभकर्ण कुंभकर्ण कुंभकर्ण, आपको नींद आ जाएगी, अपने आप ही बंद हो जाएगा।
तो कितनी बार चैंट करना है? हम्म। सीरियसली? सीरियसली?
आप ट्राई करके देखो, ट्राई करना नहीं बोलती मैं ज़्यादातर, श्रद्धा भाव से कीजिए। कुंभकर्ण को चैंट करेंगे तो नींद आएगी आपको पक्का।
पहले विश्वास करें फिर इस्तेमाल करें, वो वाली बात है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म, हम्म।
पहले इस्तेमाल ना करें, पहले विश्वास करें, है ना?
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
नहीं तो चीज़ों को पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें।
हम्म।
तो यहाँ तो भगवान से टक्कर लेने की नहीं है, पहले विश्वास कर लो फिर इस्तेमाल कर लो।
हम्म। फिर इस्तेमाल कर। हम्म।
और डेफिनेटली कितने लोगों को इंसोमनिया की प्रॉब्लम थी, उनकी भी प्रॉब्लम ठीक हुई है इससे, इस switch word से, कुंभकर्ण से।
अच्छा। हम्म।
तो इसको करेंगे तो फ़ायदा होगा। अब कई लोगों को दवाई नहीं लगती, health इश्यूज आ जाते हैं, उसके लिए करेंगे कवच कुंडल।
हम्म। हम्म। अच्छा।
कवच कुंडल, कवच कुंडल अगर चैंट करेंगे आपको मेडिसिन लगना शुरू हो जाएगी।
हम्म।
या आपकी मुझे कोई प्रॉब्लम है, दस बार डॉक्टर को दिखा के आई, डायग्नोस ही नहीं हो रही, उससे आपकी प्रॉब्लम डायग्नोस होना शुरू हो जाएगा।
हम्म। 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 अच्छा।
डायग्नोस हो जाएगी, इलाज कब करोगे? पेट में दर्द है तो सिर दर्द की गोली क्या काम करेगी ना। तो जब डायग्नोज होगा मेरे को तो मेरी दवाई काम करेगी।
काम करेगी। तो ये मंत्र कवच कुंडल भी पहले install करना है?
बिल्कुल। देखिए switch word सारे install करने जितने भी मैं बता रही हूँ। अब ऐसे ही एक बड़ा चलता फिरता टॉपिक है जिससे बहुत लोग परेशान हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स, ठीक है ना। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स बहुत ज़्यादा परेशान है लोग, इतने कई लेडीज़ आती हैं और जेंट्स भी परेशान है, ऐसा नहीं क्योंकि मेल का फीमेल से ही तो होगा।
हम्म। ऑब्वियसली, हाँ।
तो उसके लिए पंच कन्या
switch word.
switch word, ये मैंने बोला ना छू मंतर होंगी सारी दिक्कतें, तो ये मेन दिक्कतें हमने ऑलमोस्ट कवर की हैं।
हम्म। हम्म। तो पंच कन्या, अगर किसी का ऐसे कुछ अफेयर बाहर चल रहा है तो वो पंच कन्या अगर वर्ड जो है वो उच्चारण करते हैं, चाहे वो लेडी है चाहे वो
एक्स्ट्रा मैरिटल, हाँ जी। देखिए अब समझिए किसी का हस्बैंड है ऐसा, तो वो लेडी कर सकती है, कोई लेडी का है तो हस्बैंड कर सके, तो ये करे, क्योंकि ये इस चीज़ से ना बहुत सारे घर खराब हो रहे हैं, चीज़ें खराब हो रही हैं बहुत सारी, दो फैमिलीज खराब हो रही हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा। हस्बैंड कर सकता है। हम्म। हम्म। हम्म।
तो जो चाहता है, हर किसी को तो हम अपनी मर्जी है, इसमें कोई वो नहीं है, लेकिन जो चाहता है कि उनका ना रहे, और ऐसे ही जिसका चल रहा हो उसको बिना बताए उसको काली माता पे 108 नींबुओं की माला चढ़वा दो सैटरडे को या अमावस्या को, और एक सरसों के तेल का दीपक।
हाँ, ऑब्वियसली, हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर उसको बताओगे कि तेरा एक्स्ट्रा मैरिटल खत्म हो जाएगा तो वो करेगा नहीं,
हम्म। बिना बताए करना है।
बिना बताए करवा सकते हो,
हम्म, मतलब अगर किसी के हस्बैंड का चल रहा है तो उसकी वाइफ अपने हस्बैंड से आ, काली माता को 108 नींबुओं की माला बना के चढ़वा दे और तेल का दीपक, तो उनके
चढ़वा दे तेल का दीपक। ये काम शनिवार को इवनिंग में होगा या अमावस्या सारा दिन कर सकते हो।
अच्छा। अमावस्या के दिन।
अमावस्या कोई भी राहु शनु शनि केतु के जितने उपाय हैं, आपको शाम को करने हैं, लेकिन अब कई लोगों के पास टाइम नहीं होता तो वो क्या करेंगे, महीने में एक बार आएगी अमावस्या, उस दिन कर लीजिए, उस दिन करने से फायदा होगा।
हाँ। अमावस्या। ठीक है। अच्छा चेतना जी, जैसे अभी हम switch words की बात कर रहे हैं, बहुत छोटे छोटे आप बता रहे हो और इनका कोई ऐसा नहीं कि आपको बैठ के दो घंटे जाप करना है, आप चलते फिरते भी इन, इनका उच्चारण कर सकते हैं।
बिल्कुल।
एक और बहुत बड़ी समस्या जो मुझे लगता है कि आज के टाइम में लोगों को हो रही है, वो हो रही है Depression की। हर बंदा चाहे ज़रूरी नहीं कि घर की प्रॉब्लम्स है तो Depression है, कईयों को काम का स्ट्रेस है उसकी वजह से Depression हो जाता है, बच्चे अपने लाइफ में नहीं आगे बढ़ पा रहे हैं उनका स्ट्रेस हो जाता है, तो Depression के लिए भी आपके पास कोई ऐसा switch word है?
Switch word भी दूंगी। और वैसे Depression होता क्यों है, सबसे हम कारण जानेंगे।
हम्म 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 हम्म
चंद्रमा, चंद्रमा मन का कारक है और बुध, कहीं चंद्रमा और बुध की युति हम अच्छी भी नहीं मानते हैं कई जगह।
हम्म अच्छा।
और Depression का कारण मेन है हमारी सोच और दिमाग और दिल का तालमेल ना बैठना, इमोशन हमारे बैलेंस नहीं हो जाते तब होता है हमें Depression.
हम्म हम्म हम्म
तो उसमें सबसे अच्छी इम्पॉर्टेंट रोल किसका है?
हम्म हम्म
माँ का। जब भी किसी की, अब बच्चे बड़े हो जाते हैं, कई लोग हॉस्टल में रह रहे हैं, पीजी में रह रहे हैं, अलग रह रहे हैं, दूसरी सिटी में रह रहे हैं, तो वहाँ चंद्रमा की जो जितनी ब्लेसिंग्स होती हैं वो उन्हें मिलती नहीं है, माँ से दूर हो जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म
एक तो मैं इन लोगों को ये बोलूँगी कि चंद्रमा की रोशनी में पाँच दस मिनट जरूर बैठें, रोज रोज जरूर बैठें। पूर्णिमा पर तो अवश्य बैठे क्योंकि फुल मून है तो आपको अच्छी ब्लेसिंग्स मिलेंगी।
हाँ, फुल मून बिल्कुल। हम्म
अपनी मदर से कांटेक्ट में रहें, मदर से चांदी का सिक्का लेके अपने पास रख सकते हैं, स्क्वायर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म
और मदर से थोड़े चावल लेके अपने पास रखें जिनको भी ये दिक्कत है।
अच्छा।
और इस इन चावल को जब आपको टाइम मिले तो उसको चेंज करवाते रहो, उनसे नए ले लीजिए, पुराने पक्षियों को डाल दीजिए या बहा दीजिए।
हम्म अच्छा।
काफ़ी हद तक इससे Depression ठीक हो जाएगा अगर ये सब करते हैं तो फायदा होगा।
अच्छा। जी जी। अच्छा, तो इनके लिए कोई मंत्र भी है?
मंत्र देखो, ऐसे तो है शिव जी पे जल चढ़ाओ, ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हो क्योंकि सब कुछ चंद्रमा से रिलेटेड है, इसलिए ओम नमः शिवाय कर सकते हैं।
ठीक है।
और अगर सिर्फ ओम नमः शिवाय को switch word के तौर पे यूज करें तो वो भी कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय install कर लीजिए एक सौ आठ बार लिख के, और जब भी जरूरत हो ओम नमः शिवाय बोलिए, आपको फायदा होगा।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि देखो Depression एक ऐसी चीज़ है, मैं कह रही फिजिकल अगर कोई हमें प्रॉब्लम हो जाए वो ठीक हो जाती है, लेकिन जब मेंटल स्टेट से हम बीमार होते हैं तो उसमें हमारी कोई मदद नहीं कर पाता।
बिल्कुल बिल्कुल। नहीं कर पाता, बिल्कुल।
उसमें आपको खुद करना है, या तो दवाइयाँ खाओ और सोते रहो।
हम्म
तो मैं कहना तो यही चाहूँगी आपके यहाँ इस चैनल के माध्यम से कि Depression में कोशिश करें ना जाएं। हम डिप्रेस क्यों हो गए हैं?
हम्म
क्योंकि हम किसी से बात ही नहीं कर पाते आजकल। कहीं आप जाके देखो सब लोग फ़ोन में लगे रहते हैं, चाहे हमारे बच्चे हों चाहे कोई हो, तो वहाँ हमारे पास कोई हमारे शेयर करने के लिए नहीं है। ऐसे लोगों की एक और रेमेडी बताऊंगी। आज आप मेरे से मिले हो, आपको क्या लगा, वो रात को ना आपको घर जाके लिखना है सब कुछ कि आज मुझे ये फील हो रहा था, आज लग रहा था उसको थप्पड़ लगा दूं, उसको बहुत अच्छा बोला, आज उसने मुझे अप्रिशिएट, सब कुछ लिखिए और उसे फाड़ दीजिए, वो जो स्ट्रेस है वो निकलेगा।
हम्म। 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 अच्छा।
बहुत अच्छी रेमेडी है।
हम्म।
जितने लोग Depression में हैं, रख सकते हो तो रखिए लिख के, अदरवाइज उसको फाड़ दो, क्योंकि कई बार लगता है ना कि लिखा हुआ रखा है कोई और पढ़ ना ले या कुछ भी, तो उसको फाड़ दीजिए या जला दीजिए।
हम्म। हम्म, हम्म, समझ हम्म। तो मैम आज के टाइम में अगर हम बात करें कैंसर, ये बहुत ज़्यादा बीमारी जो अपने पाँव पसार रही है। आ, आज के टाइम में हम देख रहे हैं किसी को, पहले सुनते थे कभी हज़ार बंदे के बाद हमें पता चलता था, लेकिन आजकल ऐसे है कि आप हॉस्पिटल चले जाओ, बहुत सारे लोग इससे पीड़ित है, किसी को किसी चीज़ में कैंसर निकल रहा है, किसी को पेट में निकल रहा है, किसी को कहाँ। तो ऐसे उन लोगों के लिए जो कैंसर जैसी भयानक और ऐसी बड़ी बीमारी से ग्रस्त हैं, जिनका ट्रीटमेंट चल रहा है, उनके लिए भी कोई Switch Word आप?
बिल्कुल दूंगी। और ये Switch Word है हनुमान जी से रिलेटेड, आप कहीं भी जाके पढ़ लेना, घर से बनाए हुए Switch Word नहीं है।
हम्म।
अनिमा, अनिमा Switch Word है, अनिमा, अनिमा Switch Word है जो कि कैंसर की गांठ को डिसॉल्व कर देता है, अनिमा Switch Word.
अनीमा। अच्छा। अच्छा। हम्म।
और जैसे पथरी होती है ना, पथरी की गांठ हो गई, गॉल ब्लेडर में हो गई, किडनी में हो गई, वो तक डिसॉल्व हो जाएगी।
हम्म। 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 अच्छा।
बात आप अपनी मेडिसिन लीजिए, मेडिसिन मना नहीं है क्योंकि बीमारी कैंसर तो ऐसी बीमारी है कि भी उसकी लीजिए, लेकिन दवाई लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रहे आप, तो उसके साथ साथ ये कीजिए अनिमा Switch Word, और आपको मिरेकुलस यू फायदे होंगे।
हम्म। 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 साथ ही साथ, हाँ।
अनिमा Switch Word यूज़ करने से आपको चमत्कार दिखेगा और छूमंतर हो जाएगी उसकी गांठ कैंसर की, और उसी के साथ साथ कहीं की भी पथरी हो वो भी आपकी ठीक हो जाएगी। और जैसे किसी का होता है ना इरेगुलर बोन ग्रोथ, कईयों को देखा आपने हाथ पे एक हड्डी निकल आती है, उनको ऑपरेशन कराना पड़ता है या कुछ, तो ये अनिमा Switch Word उसके लिए भी है,
कईयों की नाक की हड्डी बहुत ज़्यादा इश्यूज आ रहे हैं लोगों को, नाक की हड्डी बढ़ जाती है और वो फिर सर्जरी के बाद उनको ठीक कराना।
बढ़ जाती है सर्जरी, हाँ उसके लिए भी अनिमा Switch Word, जो इरेगुलर बोन जितनी भी प्रॉब्लम्स है ना वो इससे ठीक हो जाएंगे अनिमा से।
अच्छा। अच्छा, ओके।
और एक कैंसरस की जो गांठ है वो डिसॉल्व होना शुरू हो जाती है।
हम्म। जी, कुछ पतले होने के लिए भी है कोई Switch Word?
पतले होने के लिए Switch Word हम करते कहाँ? <laughs> पतले होने के लिए Switch Word है मेरे पास, ऐसा नहीं है।
हम्म।
कुछ एक बताऊंगी, आप लोगों को शौक है लंबे बाल करने हैं, बच्चों की हाइट चाहिए, बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही होती है, उसके लिए, उसके लिए महिमा, ये महिमा हनुमान जी से रिलेटेड है।
हाँ, हाँ। महिमा। हम्म।
बच्चों की हाइट नहीं बढ़ रही जिनकी, उनको महिमा Switch Word चैंट कराओ, उससे फायदा होगा।
हम्म। हम्म। बच्चे करें ये चैंट या फिर उनकी मदर?
बच्चे मदर कर सकते हैं, बच्चे तो करते नहीं ना।
मदर कर हाँ।
आप ये कर सकते हो ना, लिख के फोल्ड करके उनके कबर्ड में रख दो, उनके तक बैग में रख दो, तकिए के नीचे रख दो।
हम्म, उनके बैग में रख दो। ओके, राइट। हम्म।
और बच्चों को ना देखो साउथ की तरफ सिर करके सुलाओ, उससे ना एक आ, कुछ गुरुत्वाकर्षण है जो साउथ की तरफ बच्चों की हाइट बढ़ेगी, आप कभी भी देखना, ठीक है।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो बच्चों को उस साइड सुलाओगे और ये switch word चैंट करोगे तो फ़ायदा मिलेगा, उनकी हाइट बढ़ेगी, नेल्स बढ़ जाएंगे, हमारे बाल लंबे हो जाएंगे।
हम्म। अच्छा।
और कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ नहीं बोलूँगी, कुछ भी किसी को कोई प्रॉब्लम होती है, कुछ पर्टिकुलर पार्ट, कुछ भी बॉडी का बढ़ाना है, कुछ करना है, तो उसके लिए भी आप ये चैंट कर सकते हैं।
समझ, हाँ, हाँ, हाँ। हम्म, Okay, right.
जी
एक और मैम, जैसे कि अभी आप इतने सारे switch words हमारे व्यूवर्स को बता रहे हो, एक और चीज़ मैं जानना चाहूँगी ब्यूटी से रिलेटेड, कोई ऐसा switch word है कि वो अगर हम उसको चैंट करें, क्योंकि कई लोगों को अ, अचानक से कुछ स्किन डिजीजेज स्टार्ट हो जाते हैं, फेस पे एक्ने स्टार्ट हो गया या किसी को फेस पे आ, कोई वो ब्लैमिशिंग स्टार्ट हो जाती है, कईयों को रैशेज हो जाते हैं, तो ऐसे में ऐसे के लिए भी कुछ ब्यूटी से रिलेटेड भी switch words होते हैं?
जी। देखिए switch words होते हैं, लेकिन यहाँ मैं बात करूँगी कि कबूतरों को सतनाजा डालें, सात अनाज जो इकट्ठे होते हैं ना वो डालें, हरी मूंग की दाल डालेंगे तो उससे बेहतर होगा, आपकी स्किन ग्लो करेगी, अच्छा होगा, बहुत बढ़िया रिजल्ट आएंगे।
अच्छा। हम्म, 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 हम्म।
कई बार देखा कईयों को वाइट पैचेस हो गए स्किन पे या कुछ हो गए, तो उस टाइम उनका शुक्र और बुध का कुछ कॉम्बिनेशन होता है जिसकी वजह से उनको ये बीमारी हो जाती है, ऐसा होता है।
स्किन पे। हम्म। अच्छा। हम्म।
लेकिन देखिए बीमारी ठीक हो सकती है। यहाँ मैं अब मैं छोटी सी बात बोलूँगी, manifestation. कोई भी दिक्कत है ज़िंदगी की, कोई भी दिक्कत, उनको उसको मैनिफेस्ट कीजिए, मतलब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में लिखिए। जैसे I earn five lakhs per month. देखिए लिखना उतना ही, मैं पचास लाख लिखूंगी तो कहाँ से कमाऊंगी?
सीरियसली।
मेरी जितनी कैपेबिलिटी है, मैं चौबीस घंटे भी काम करूं तो कितना पैसा कमा सकती हूँ, उतना ही लिखना है। कमाती हूँ प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। अब ऐसे आपने पूछा था जिन बच्चों को अफेयर चल, जिनको शादी करनी है या कोई मान नहीं रहा, जैसे मेरी शादी अमित से हो गई है, सुबह तीन बार, दोपहर को छः बार, शाम को नौ बार।
अच्छा।
इसको इस पैटर्न में लिखेंगे तो फ़ायदा होगा ज़रूर।
हम्म।
नहीं कर पा रहे, दिन में ऑफिस है, कहीं है, भूल गए, रात को ग्यारह बज के ग्यारह मिनट पे ग्यारह बार लिख लो, लेकिन टाइम याद होना चाहिए ना।
हम्म। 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 अच्छा, ग्यारह बज के ग्यारह ग्यारह।
ग्यारह ग्यारह ग्यारह, बहुत अच्छा, ग्यारह ग्यारह, बहुत अच्छी उससे विश होती है हमारी, मैनिफेस्ट होती है और बहुत अच्छे रिजल्ट मिलते हैं।
हम्म।
जैसे किसी को कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है, किसी, अब ये switch word ये है कि वो मैंने बोला किसी को कुछ बढ़ाना हो या कम करना हो तो इसके लिए लघिमा, लघिमा switch word है, उससे कोलेस्ट्रॉल कम होगा और फैट भी रिड्यूस होता है।
ओके।
ठीक है, करना है, टाइम होना चाहिए आपके पास करने का, जो कर लेता है वो पार हो जाता है। और लघिमा switch word भी हनुमान जी से रिलेटेड है,
अच्छा, ठीक है।
तो लघिमा switch word करेंगे तो जितनी भी दिक्कतें हैं वो ठीक हो जाएंगी।
हम्म।
जैसे कि सबसे बड़ी दिक्कत कोलेस्ट्रॉल की चल रही है, सब बहुत ज़्यादा है
बहुत ज़्यादा। और आज यंग बच्चों में भी, क्योंकि आजकल हमारा खान पान बिल्कुल गलत हो गया है, बाहर का हम खाते हैं, घर की चीज़ें बिल्कुल भूल गए हैं।
जी, जी। और Fatty liver, Fatty liver और कोलेस्ट्रॉल, हाँ, तो फैटी लीवर और कोलेस्ट्रॉल ये लघिमा switch word से आप ठीक कर सकते हो।
Fatty liver, yes. और फर्स्ट स्टेज तो मैम फैटी लीवर की सबको ही है। हम्म। अच्छा, ओके।
तो इसको चैंट कीजिए लघिमा, जैसे मैंने बताया वैसे कीजिए।
लघिमा, ओके, राइट। हम्म।
और एक बात और करूंगी, सिद्ध उपाय है यहाँ पर एक काला धागा,
हम्म।
ठीक है।
हम्म।
आप मेरे से पूछ रहे थे पहले कि काला धागा पहनना चाहिए
हाँ बिल्कुल, शो से पहले, मैं स्टार्ट होने से पहले बात कर रही थी, बहुत सारे लोग अपने हाथ में या फिर पाँव में काला धागा बांधते हैं।
जी।
कई लोग इसको मानते हैं कि इससे हम नज़र से बच जाते हैं, लेकिन कईयों कई लोग लोगों के थ्रू मैंने ये चीज़ें भी सुनी है कि वो काला धागा शनि से रिलेटेड होता है और उसको पैर में तो बिल्कुल ही नहीं पहनना चाहिए। तो इसके विषय में आप क्या कहना चाहेंगे?
आप शनि है क्या? घुटनों से नीचे का पार्ट ही तो शनि है हमारा।
हम्म हम्म हम्म।
जब भी किसी को शनि से दिक्कत होती है तो उसके घुटनों में, पैरों में बहुत दर्द होती है, ज़्यादा दिक्कतें हो जाती है, चलने में दिक्कत होती है।
अच्छा। हम्म। हम्म हम्म।
सबसे पहले तो हम बोलते हैं कि तू वॉक करना शुरू कर। सबसे अच्छी रेमेडी है शनि की, जिम ज्वाइन कर लो, ठीक है। कुछ ना कर सकते दस मिनट आप वॉक कीजिए, ठीक है। आप बात करते हैं धागे की, तो ये सिद्ध उपाय है काला धागा। काला धागा लीजिए, एक मंगलवार के दिन लीजिए। शनि और मंगल हनुमान जी की दोनों की आपको ब्लेसिंग्स मिल जाएंगी। सिद्ध उपाय है, करेंगे तो फायदा होगा, आजमाना नहीं है, मन से करना है, विश्वास करके करना है। मैं बार बार बोल रही हूँ, जो विश्वास करेगा वो पार हो जाएगा। बाकी फिर थोड़ा ट्राई करते रहेंगे तो धीरे धीरे विश्वास आ जाएगा, तो कार्य सिद्ध हो जाएंगे। एक धागा लेना है, हनुमान मंदिर जा लेकर जाना है धागे को, उस पर बारह गांठ लगानी है और हनुमान जी के दाएं पैर का सिंदूर लेना है।
अच्छा।
स्त्रियां पंडित जी से लेंगी सिंदूर, और पुरुष अगर पंडित जी हाथ लगाने देते हैं तो ले लें।
ठीक है।
हर गांठ पे तिलक लगाएं, वहीं पे बैठ के ग्यारह बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। और उस धागे को, या मैं हाथ पे बांधने के लिए नहीं कह रही, या मैं कह रही हूँ अपने घर की चौखट पे बीचों बीच लगा दें।
ठीक है।
देखिए हमारा जो मेन डोर है उसी से कोई गलत चीज़ आई जो कि मेरे को हार्म हुई, मेरे बच्चों को हार्म हुई।
हम्म। हम्म।
जब वो उस डोर से कुछ गलत चीज़ आएगी नहीं, नेगेटिविटी आएगी नहीं, तो मुझे हार्म क्या करेगी।
हम्म हम्म।
अब बात यह, इस धागे को आप हाथ पे भी बांध सकते हैं, क्योंकि ये सिद्ध धागा किया हुआ है। नॉर्मल धागा आपने पैर में बांधना है, बच्चों को नज़र के लिए बांध देते हैं, लेकिन ये जो धागा सिद्ध किया हुआ है इसको आपने हाथ में ही बांधना है, इसको पैर पे नहीं बांधना, क्योंकि आप हनुमान चालीसा करके इसको सिद्ध करके लाए हो।
अच्छा। हम्म।
या तो अपनी चौखट के बीचों बीच लगा दें या अपने हाथ पे पहने, ये कर सकते हैं।
नहीं तो फिर हाथ पे, ठीक है। जी।
और इससे आपकी जितनी भी मनोकामना है वो सब पूर्ण हो जाएंगी।
हम्म।
अलग अलग चीज़ें करने की बजाय ये कर सकते हैं आप।
हम्म हम्म।
और एक, अगर किसी के घर में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, पंचमुखी भगवान की फोटो, हनुमान जी, पंचमुखी हनुमान जी की फोटो आप अपनी चौखट के बीचों बीच लगाइए, नेगेटिविटी नहीं आएंगी, बहुत चीज़ें बेटर हो जाएंगी।
हम्म। हम्म। हनुमान जी। अच्छा।
ये उपाय कर सकते हैं, फायदा होगा।
तो ये जो चौखट की आप बात कर रहे हो, मतलब मेन गेट जो है उसके बाहर लगानी है?
उसके बाहर लगानी है।
अच्छा।
देखिए, कभी भी कहते हैं भगवान की फोटो बाहर नहीं लगानी चाहिए, लेकिन हनुमान जी की पंचमुखी जो है वो उसको हम बाहर ही लगाते हैं ज़्यादातर, क्योंकि वो हमारी इतनी रक्षा करते हैं ना, पांच मुखी होने के नाते हर मुख में उनकी हर दिशा में मुख है, उस हिसाब से वो इतनी रक्षा करते हैं पंचमुखी हनुमान जी कि नेगेटिविटी आपके घर में नहीं आती और आपको फ़ायदा होता है।
हाँ, बिल्कुल। अच्छा। हम्म। हम्म। जी।
ऐसे साउथ फेसिंग घर से बड़े परेशान होते हैं लोग, है ना। तो आप अपने घर में साउथ दिशा में पंचमुखी हनुमान जी लगा दीजिए, उससे भी फ़ायदा होगा। और ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब की बात करूं तो आपको क्या करना है, उड़ते हुए हनुमान जी की फ़ोटो लगाइए अपने घर में।
जो पर्वत लेके।
हाँ, उड़ते हुए हनुमान जी की फ़ोटो कहीं भी लगाइए, जॉब के लिए भी कर सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब के लिए भी कर सकते हैं।
ओके। हाँ। अच्छा, अच्छा।
जिस दिन फ़ोटो लगाएंगे मंगलवार को लगाएं, उसके बाद हनुमान चालीसा शुरू करना, इक्यावन दिन तक लगातार करो।
हम्म।
जॉब लग जाए तो भी करते रहो, ना लगे तो भी करते रहो, लग जाएगी।
हम्म।
किसी के ग्यारह दिन में लग जाती है, किसी की इक्कीस, जॉब लगेगी अवश्य।
अच्छा, तो जैसे ये आप बता रहे हो कि उड़ते हुए हनुमान जी की हमें चित्र जो है वो अपने घर में लगाना है, तो जिनको नौकरी चाहिए, तो ये जो संजीवनी बूटी लेके हनुमान जी जैसे उड़ रहे हैं, तो वो जैसे जो वर्क ऑलरेडी नौकरी में है, जिनकी ऑलरेडी गवर्नमेंट जॉब है या प्राइवेट जॉब में है, तो वो अपने वर्क प्लेस का जो डेस्क है वहाँ पे भी रख सकते हैं हनुमान जी को?
तो ये कर सकते हैं। देखिए, अपने घर में ही रखो, वर्क प्लेस पे ना रखें तो अच्छा है, घर में रखिए जी, क्योंकि उस वर्क प्लेस में बहुत लोग आते हैं, बहुत लोग जाते हैं, कई मानते हैं कई नहीं मानते हैं, तो इसलिए आप अपने घर में रखिए।
अच्छा, ओके, राइट। हम्म, घर में। हम्म। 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 जी।
घर में शाम को तो जाते ही है इंसान, रात को तो जाते ही है, तो घर में रखेंगे तो फायदा होगा।
हम्म, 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 हम्म। जी चेतना जी, तो आज आपने इतने छोटे छोटे वर्ड्स जो हमें बताए हैं, जिनको आप छू मंत्र वर्ड्स बोलते हैं, कोई रेमेडीज़ बड़ी बड़ी रेमेडीज़ करने की आवश्यकता नहीं है। इन मंत्रों को अगर हम छोटे छोटे जो वर्ड्स हैं ये आपका जीवन बदल सकते हैं आपके अनुसार अगर हम इनको अपनाते हैं।
जी। जी।
तो देखिए आज हमारे जो व्यूवर्स हैं उन्होंने ये सारे जो आपने Switch Word बताए हैं वो सुने हैं और मुझे आशा है कि उन्होंने नोट भी कर लिए होंगे, क्योंकि इतने सारे स्विच मंत्र और एक इंसान को पता नहीं कितनी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, तो मेरे को लगता है कि सबने वो मंत्र जो है वो नोट किए होंगे।
जी।
तो अब हमारे पास उनको फ़ायदा हुआ इन चीज़ों से, तो बहुत सारी क्वेरीज आने वाली हैं, तो हम फिर से आपको बुलाएंगे क्योंकि हमारे जो व्यूवर्स हैं वो हमें बहुत सारे प्रश्न भेजेंगे जिनका उत्तर आपको देने के लिए हमारे इस podcast में फिर से आना होगा।
बिल्कुल। जी बिल्कुल जी।
तो आज आपने जाना कुछ ऐसे switch words के बारे में जो आपका जीवन बदल देंगे। तो हम चाहते हैं हमारे इस podcast के माध्यम से आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं और जितने भी हमारे देश भर के एक्सपर्ट एस्ट्रोलॉजर्स हैं और वो अपना एक्सपीरियंस, अपने switch words, अपनी रेमेडीज़, अपने मंत्र आप तक पहुंचाएं हम अपने शो के माध्यम से, सो that आप अपनी प्रॉब्लम से निजात पा सकें। मिलते हैं अपने अगले एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।